एक छोटे से गाँव में एक छोटे से लड़के ने एक चिड़िया का एक सुंदर सा घर बनाया था। चिड़िया उसे अपना घर मान बैठी और रोजाना उसके पास आकर समय बिताती। उस छोटे से लड़के ने चिड़िया के लिए खाना रखना शुरू किया और उसे अपना प्यार दिखाने लगा। एक दिन जब चिड़िया अपने घर के पास आई, वह एक दिलचस्प बात सुनने के लिए तैयार हो गई। छोटे लड़के ने कहा, चिड़िया, मैं एक नया दोस्त ढूंढा हूँ जो तुम्हारे साथ समय बिता सके। चिड़िया ने खुशी से उत्तर दिया, वाह, ये तो बहुत अच्छी खबर है। हम अब एक दूसरे के दोस्त बनेंगे। वे दोनों समय बिताने लगे और मिलकर खेलने लगे। लड़के ने चिड़िया को खिलौने दिए और वे साथ में खेलते रहे। चिड़िया को लड़के की देखभाल करने में खुशी मिलती थी और वह उसे अपना सच्चा दोस्त मानने लगी। एक दिन जब चिड़िया लड़के के घर पर आई, उसे देखकर बहुत हैरानी हुई। घर के आसपास और भी कई पक्षियों के घर थे। चिड़िया ने लड़के से पूछा, तुमने इतने सारे पक्षियों को अपने घर क्यों बनाया? लड़के ने मुस्कुराते हुए कहा, चिड़िया, मैं जानता हूँ कि हर पक्षी अपने अलग अलग घर में रहना पसंद करता है। मैं इन्हें भी अपने दोस्त बनाना चाहता हूँ और सभी को एक साथ रहने का मौका देना चाहता हूँ।